देखिए, जीत हार साफ साफ यहां पर कहा गया कि ना तो किसी की जीत है ना किसी की हार है, लेकिन फिर ये हार और जीत क्यों समझाया जा रहा है?
गौरव,
पॉलिटिकल डिस्कोर्स में आंदोलन खत्म होने को और बीजेपी की हार क्यों बताया जा रहा है?
देखिए, कुछ लोग जो किसान के नाम पर जो सियासतदान है वो लोग इसको इस तरीके से पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। पर मैं आगे बढ़ूं उससे पहले देखिए, हमारे मतभेद हो सकते हैं पुष्पेंद्र जी से, पर हम कभी भी पुष्पेंद्र जी के कार्यों को या काम को हम कम करके नहीं आंकते।
हम्म
यहाँ पर एक कृष्णवीर जी इतने वरिष्ठ हमारे किसान मुद्दों पर नेता बैठे हैं, उनको एक तरीके से अपमानित करने का जो कार्य किया, उनके काम को अपवित्र बताने का कार्य किया, अगर ये पैमाना है तो rakesh tikait जी तो दो बार आर एल डी से लड़े हैं, हनन मौला लेफ्ट पार्टी से हैं, योगेंद्र यादव खुद की पार्टी चलाते हैं। तो ये जो मैं पहले तो औपचारिक रूप से और ऑफिशियली मैं अपनी आपत्ति दर्ज कराता हूं कि एक किसान क्योंकि वो एक राजनीतिक सोच रखता है नहीं रखता है, उसके कार्यों को अपवित्र करने का जो काम Samajwadi Party के वरिष्ठ प्रवक्ता ने किया है, मैं उस पर घोर आपत्ति दर्ज कराता हूं। और उन्होंने मेरे सवाल का तो जवाब ही नहीं दिया। मैं कहता हूं चलिए, आपने हमसे जो कानून करवाना था वापस करवा दिया, अब Samajwadi Party एक बार कहे, राजस्थान में दस दिन में कर्ज माफी की बात की थी राहुल गांधी ने, आज तक कर्ज माफी नहीं हुआ। वहां पर बाजरा के किसानों को एम एस पी नहीं मिलती, डंडों से पीटा जाता है, एक बार Samajwadi Party ने नहीं कहा। Samajwadi Party ने एक बार केरल में मंडी वापस हो जाए, वहां पे ए पी एम सी लागू नहीं होता, एक बार कहने की उनमें हिम्मत नहीं है। Samajwadi Party ने सात सौ किसानों की बात की, हम भी उसके लिए कटिबद्ध हैं। यू पी की सरकार, हरियाणा की सरकार मुआवजा दे रही है, महाराष्ट्र में दो हज़ार दो सौ किसान, छत्तीसगढ़ में दो सौ किसान, वहां पर आदिवासी किसानों पर गोलियां चला दी गई।
नहीं तो आप क्या कह रहे हैं कि केवल बीजेपी का विरोध हो रहा है और किसी पार्टी का विरोध नहीं हो रहा है?
Samajwadi Party के प्रवक्ता में एक बार हिम्मत नहीं है कि वो कहे कि उनको शहीद का दर्जा दे।
आप ये कह रहे हैं कि किसान आंदोलन के बहाने केवल किसानों के कंधे पर बंदूक रखकर बीजेपी को निशाना बनाया जा रहा है।
ये ये तो जाहिर आज आज जिस प्रकार से कृष्णवीर जी को अपमानित किया गया है, उनके पवित्र कार्यों को धूमिल करने की साजिश और एक तरीके से अपमान करने की बात की गई है, मुझे लगता है इस पर पहले तो माफी मांगनी चाहिए, अन्यथा यह पैमाना rakesh tikait जी पर भी लागू करे Samajwadi पार्टी के नेता।
चलिए, मैं उस पर जवाब लूंगा, मैं उस पर घनश्याम तिवारी से जवाब लूंगा, लेकिन क्या बीजेपी को सभी पॉलिटिकल पार्टियां kisan andolan के बारे कट, बहाने कटघरे में खड़ा करने की कोशिश कर रही हैं? शहजाद, मैं ये पूछ रहा हूं आपसे, आप इस पर नहीं आ रहे।
किसान केवल बहाना है, इनको राजनीति चमकाना है। इसलिए जब किसान आज खुश है, ये सियासतदान बड़े मायूस है। देखिए, घनश्याम तिवारी के चेहरे पे कोई चमक नहीं है, वो नाराज है, वो दुखी है।
हम्म
पुष्पेंद्र चौधरी भी संतुष्ट है, rakesh tikait भी संतुष्ट दिखाई दे रहे हैं, और बाकी उनके जो तमाम नेता मैंने जिनसे भी चर्चा की है वो तमाम संतुष्ट है।
आप बोल रहे हैं चेहरे, आप, आपने वो फेस रीडिंग की, अब वो वो तीन नंबर की स्माइल आ गई उनके चेहरे पर। घनश्याम तिवारी जल्दी से जवाब दीजिए, क्यों मायूस है?
केवल आज
मैं राजीव सर आपके पास आ रहा हूं, माफ कीजिए थोड़ी देरी हुई है लेकिन आपके पास आता हूं, वक्त दूंगा आपको, लेकिन घनश्याम तिवारी का एक जवाब ले लूं। घनश्याम तिवारी क्यों मायूस हैं और क्या वाकई आप लोग मायूस हैं या कल शहजाद आपको ऐसे ही कह रहे हैं?
देखिए देखिए नौ सौ चूहे खाके बिल्ली हज को चली, ये भारतीय जनता पार्टी पे आज आज लागू होता है कि किसानों को को एक साल तक इन्होंने हर तरीके से अपमानित किया।
हम्म
किसान शहीद हुए, उनको इनके मंत्रियों ने मवाली कहा, नक्सलाइट कहा, जन जाने क्या क्या कहा, और आज ये किसान के के लिए घड़ियालू ऐसी आंसू बहा रहे हैं। जो किसान खुश हो रहे हैं, हर्ष मना रहे हैं, क्यों? किसके खिलाफ? प्रधानमंत्री मोदी और उनके अहंकार के खिलाफ। एक साल से भारतीय जनता पार्टी ढूंढ रही है कि कोई इनको एक, एक किसान नेता मिले, इन्हें एक किसान नेता नहीं मिला। देश के कृषि मंत्री की किसानों के, के नेतृत्व के सामने कोई हैसियत नहीं थी। अमित शाह जो अपने बायो प्रोफाइल पे लिखते हैं लोकसभा की वेबसाइट पे वो कि वो किसान है, ले देकर के उनको उनको सामने किया गया। और जो जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी अपनी हार को भी जीत में साबित कर रही है, ये दिखाता है कि असल में मायूस कौन है। दो हज़ार बाईस में ऐसा सफाया होगा, ऐसा सफाया होगा इस पार्टी का कि किसान को फिर से धोखा देने का, किसानों पे जुल्म करने का, किसान किसानों को गाली देने की हिम्मत नहीं करेंगे। जो दो हज़ार बाईस में किसानों की।
चलिए, अब ये तो ये तो वक्त बताएगा, आने वाला वक्त और आने वाले चुनाव तय करेंगे।
कोरोना धर्म नहीं देखता, जात नहीं देखता, अमीर गरीब ऊंच नीच नहीं देखता कोरोना। कोरोना सिर्फ मौका देखता है, लेकिन आप उसे मौका मत दीजिए। बस इतना कीजिए, जब कभी दफ्तर से, बाजार से घर लौटिए तो इतना ख्याल जरूर रखिए कहीं आपके साथ कोरोना आपके घर तो नहीं जा रहा। भूलिए मत, कोरोना अभी जिंदा है।